आज मैं आपको बहुत ही सिंपल तरीके से आलू मटर का सालन बनाना बताऊँगी, वो भी बिना प्याज और लहसुन के। गर्मा गर्म पूरियों के साथ ये सालन बहुत ही टेस्टी लगता है। एक बार आप इस रेसिपी को ट्राई करके ज़रूर देखें। तो यहाँ मैंने एक कटोरी भरकर फ्रेश मटर ली है, तीन आलूओं को दो टुकड़ों में कट कर लिया है और दो बड़े टमाटर लिए हैं। अब इसमें बिल्कुल थोड़ा सा एक तिहाई कप जितना पानी डालेंगे। कुकर में मैंने थोड़ा सा पानी डालकर स्टैंड रखा है, इसके ऊपर ये सब्जियों का डब्बा रख देंगे। अब कुकर का ढक्कन लगाकर तीन सीटियाँ ले लेंगे और प्रेशर के निकल जाने के बाद ही कुकर का ढक्कन खोलेंगे। तो प्रेशर पूरा निकल गया है, अब कुकर का ढक्कन खोलेंगे और डब्बे को बाहर निकाल लेंगे। अब टमाटर और आलूओं को अलग निकाल लेंगे और टमाटर का छिलका अलग कर लेंगे। अब टमाटर को चाकू से बिल्कुल बारीक बारीक कट कर लेंगे और इसे गरम गरम में ही कट करें, इससे ये आसानी से कट हो जाएगा और अच्छी तरह से मैश भी हो जाएगा। टमाटर का जो डंडी वाला हिस्सा है इसे निकाल कर अलग कर लेंगे। अब इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे, जिसमें क्वार्टर टी स्पून हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, आप कितना तेज़ खाते हैं उस हिसाब से मिर्च ऐड करें, एक छोटा चम्मच भरकर धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच जीरा पाउडर, जीरा को मैंने भूनकर पीसा है, आधा छोटा चम्मच चाट मसाला पाउडर, क्वार्टर टी स्पून गरम मसाला पाउडर और टेस्ट के हिसाब से नमक डालेंगे। अब सारे मसालों को टमाटर में अच्छी तरह से मिला लेंगे ताकि सारे मसाले टमाटर के साथ अच्छी तरह से फूल जाएं। अब कढ़ाई में तीन बड़ा चम्मच सरसों का तेल गरम करेंगे और जब तेल अच्छे से गरम हो जाए तो क्वार्टर टी स्पून हींग और एक छोटा चम्मच जीरा डालेंगे। जीरा जैसे ही चटक जाए इसमें टमाटर का मसाला डाल देंगे। ध्यान रहे जीरा बिल्कुल भी जलना नहीं चाहिए। अब मसाले को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और थोड़ा सा पानी डालकर लगा हुआ मसाला भी पूरा ले लेंगे। अब पाँच मिनट मीडियम फ्लेम पर इस मसाले को भून लेंगे। तो पाँच मिनट हो गए हैं, मसाला भुन गया है और तेल भी अलग हो गया है। अब सालन को आप जितना पतला रखना चाहते हैं उस हिसाब से पानी ऐड करें। इस मटर आलू का सालन थोड़ा पतला ही अच्छा लगता है, तो मैंने इसे अभी काफ़ी पतला रखा है, लेकिन बाद में ये ग्रेवी थोड़ी थिक होगी। अब इसमें उबाल आने देंगे। तो सालन में उबाल आ गया है। अब एक आलू को इस तरह से मसल के डाल देंगे, जिससे सालन में थोड़ी सी थिकनेस भी आ जाएगी और खाने में भी टेस्टी लगेगा। अब इसमें बाकी के आलू डाल देंगे। जो आधा आलू था उसके मैंने दो कट और कर लिए हैं। अब साथ ही में उबली हुई मटर भी डाल देंगे और अच्छी तरह से मिला देंगे। अब इसमें उबाल आने देंगे और उबाल आने के बाद मीडियम फ्लेम पर तीन से चार मिनट और पकाएंगे, जिससे सारी चीजें मसाले में अच्छी तरह से मिल जाएंगी। तो इसे पकते हुए तीन चार मिनट और हो गए हैं। फ्लेम को बंद कर देंगे और ये गर्मा गर्म आलू मटर का सालन तैयार है। अब ऊपर से कटा हुआ हरा धनिया मिलाएंगे। तो बिल्कुल सिंपल तरीके से कम इंग्रेडिएंट्स में ये आलू मटर का सालन बनकर तैयार हुआ है और ये बहुत ही जल्दी बन जाता है। गर्मा गर्म पूरियों के साथ इसे सर्व करें और ट्राई करके ज़रूर देखें। रेसिपी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दें और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें।